हेलो फ्रेंड्स, ये है New traffic rules. अगर आप रूल्स तोड़ते हो तो आपके जेब को भारी फटका पड़ सकता है। विदाउट सीट बेल्ट अगर आप कार चलाते हो तो पहले हंड्रेड रुपीज़ फाइन था, जो अब थाउजेंड रुपीज़ हो गए हो, हुआ है। विदाउट हेलमेट बाइक चलाते हो तो पहले हंड्रेड रुपीज़ था, जब अब अब वो थाउजेंड रुपीज़ हुआ है। और आपका ड्राइविंग लाइसेंस तीन महीने के लिए डिस्क्वालीफाइड भी हो सकता है। Blocking way of emergency vehicle like आप एंबुलेंस या फायर ब्रिगेड का रास्ता रोकते हो तो पहले इस पे कोई प्रोविज़न नहीं था, बट अब दस हज़ार रुपया तक का जुर्माना या छः महीने की जेल हो सकती है। विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस आप कार या बाइक चलाते हो तो पहले पाँच सौ रुपया फाइव हंड्रेड रुपीज़ या थ्री मंथ जेल ऐसे प्रोविज़न था, बट अब अगर फर्स्ट टाइम पकड़े जाते हो तो पाँच हज़ार रुपये या थ्री मंथ की जेल हो सकती है, या दोबारा आप पकड़े गए तो दस हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है या एक साल तक की जेल हो सकती है। अयोग्यता के बावजूद भी आप ड्राइविंग कर करते हो तो पहले इस पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ जुर्माना या थ्री मंथ की जेल थी, बट अब दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना या थ्री मंथ की जेल हो सकती है। स्पीडिंग, रैशिंग या ओवर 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 स्पीडिंग अगर आप कार या बाइक चलाते हो तो पहले फाइव हंड्रेड रुपीज़ फाइन या थ्री थ्री मंथ्स की जेल होती थी, बट फर्स्ट टाइम अब आप पकड़े गए तो पाँच हज़ार रुपया तक का जुर्माना या थ्री मंथ की जेल हो सकती है। बट सेकेंड टाइम फिर से पकड़े गए तो दस हज़ार रुपया का तक का जुर्माना और एक साल की जेल हो सकती है। अगर अठारह साल के नीचे का लड़का कार चलाता है तो पेरेंट्स पे एक्शन होगा, जैसे कि पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपया तक का fine with three years jail हो सकती है और रज, अपना व्हीकल का रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है। और लड़के की उम्र 25 साल होने तक उसको कोई ड्राइविंग लाइसेंस नहीं मिलेगा। पहले इस पे कोई प्रोविज़न नहीं था। और ड्रंक ड्राइविंग, दारू पी के गाड़ी चलाते तो पहले दो हज़ार रुपया का फाइन और और सिक्स मंथ की जेल हो सकती थी। अगर सेकेंड टाइम पकड़े गए तो तीन हज़ार रुपया का फाइन और दो साल तक जेल हो सकती थी। बट अब पहली बार ही पकड़े गए तो दस हज़ार रुपया तक का फाइन और छः महीने की जेल हो सकती है। और सेकेंड टाइम फिर से पकड़े गए तो पंद्रह हज़ार रुपया तक का जुर्माना और दो साल तक जेल हो सकती है। ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने पे पहले आपको सौ या तीन सौ रुपया तक का फाइन पड़ता था, बट अब अब थाउजेंड से फाइव थाउजेंड रुपीज़ या छः से बारह महीने की जेल फर्स्ट टाइम होगी और सेकंड टाइम फिर से पकड़े गए तो दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना और दो साल की जेल हो सकती है या दोनों भी हो सकता है।
अगर गाड़ी का हॉर्न काफ़ी लाउड है तो उस पर पहले कोई प्रोविज़न नहीं था, बट अब आपको हज़ार रुपया से दो हज़ार रुपया तक का जुर्माना लग सकता है। आपका व्हीकल इंश्योर्ड नहीं है, मतलब उसका इंश्योरेंस नहीं निकाला है तो जल्दी उसका इंश्योरेंस निकाले, क्योंकि पहले उस पर थाउजेंड रुपीज़ तक या तीन महीने की जेल हो सकती थी, बट अब वो दो हज़ार रुपया से लेके चार हज़ार रुपया तक का जुर्माना हो सकता है या तीन महीने की जेल या वो दोनों भी हो सकता है। आप मोबाइल गाड़ी चलाते वक्त मोबाइल फ़ोन पे बात कर रहे हो कर रहे हो तो पहले उस पे एक हज़ार रुपये या सिक्स मंथ की जेल हो सकती थी, बट अब उसे काफ़ी बढ़ाया है एक हज़ार से पाँच हज़ार रुपया तक और छः से बारह महीने की जेल हो सकती है या फिर दोनों भी एक साथ हो सकता है। और सेकंड टाइम फिर से अगर पकड़े गए तो दस हज़ार रुपया तक का जुर्माना और दो साल की जेल हो सकती है। कुछ और भी रूल्स है, जैसे पोल्यूशन सर्टिफिकेट पीयूसी अगर नहीं है तो पहले हंड्रेड रुपीज़ जुर्माना लगता था, अब पाँच सौ रुपया का जुर्माना लग सकता है। टू व्हीलर पे अगर तीन लोगों के साथ पुलिस ने पकड़ा तो पहले सौ रुपया का फाइन लगता था, बट अब पाँच सौ रुपया का फाइन लग सकता है। आप नो एंट्री यानी कि गलत दिशा में ड्राइविंग कर रहे हो तो आपको ग्यारह सौ रुपया तक का पहले सॉरी पहले ग्यारह सौ रुपया था, अब आपको पाँच हज़ार रुपया तक का जुर्माना लग सकता है। ये थे ट्रैफिक के न्यू रूल्स। लगभग मैंने सभी रूल्स कवर किए हैं। प्लीज़ आप कोई रूल ना तोड़े। हम सब मिलके इन न्यू न्यू रूल का पालन करते हैं। Thanks for watching this video. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। Thank you very much.